दोस्तों, अगर आप भी मात्र 21 लाख रुपए दे के गवर्नमेंट द्वारा प्रमाणित दीनदयाल जन आवास योजना प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। Hello friends, my name is advocate Rajesh Mishra और आप सबका स्वागत है Atulyam Group पे। अगर इस वीडियो को आप देख रहे हो यूट्यूब पे तो हमारे चैनल को कर लो सब्सक्राइब, और अगर आप देख रहे हो फेसबुक और इंस्टा पे तो हमारे पेज को कर लो फॉलो, ताकि इसी प्रकार के जो हम वीडियोस आपके लिए लेके आए तो उसके बारे में आपको अपडेशन मिल सके। दोस्तों, ये जहाँ पे मैं अभी खड़ा हूँ ये नेशनल हाईवे नंबर वन आता है। इस तरफ अगर आप ये देखते हो जो दिल्ली की तरफ ये जा रहा है और सामने ये चंडीगढ़ की तरफ से रोड जाता है, इसको हम जीटी करनाल रोड भी हम बोलते हैं, जो कि बाईपास से शुरू होता है और अमृतसर तक ये जाता है। सो हमारा जो ये प्रोजेक्ट है, बहुत सारे लोगों को रहता है कि ना मुझे एक ऐसे जगह पे इन्वेस्टमेंट करना है जहाँ की कनेक्टिविटी अच्छी हो। सो ऐसा नहीं है कि हम हाईवे से 200 मीटर दूर हैं या 300 मीटर की दूरी है, ये हम हाईवे पे हैं और हाईवे से मात्र एक कदम के दूरी पे आपका ये प्रोजेक्ट आता है, जिस प्रोजेक्ट का नाम है पीपी ग्रीन सिटी। सो ये PP Green City 2 के नाम से बन रहा है। पीपी ग्रीन सिटी 1 हम ऑलरेडी डिलीवर कर चुके हैं। ये जो डेवलपर हैं इन्होंने काफ़ी पहले डिलीवरीज दी हुई है, लाइक नेताजी सुभाष प्लेस में पीपी ट्रेड टावर जिसमें कल्याण ज्वेलर्स वगैरह है, या इसके अलावा पीतमपुरा में, प्लस द्वारका का जो सबसे फेमस मॉल है वेगास मॉल, वो भी इन्होंने ही यहाँ पे बनाया हुआ है। सो प्लॉटिंग की फ़िलहाल बहुत ज़्यादा डिमांड रहता है और अच्छे रेट में इंटर करना एक सबसे बड़ी बात होती है, प्लस कनेक्टिविटी। तो आज हम बात करते हैं जहाँ पे हम हैं उसकी कनेक्टिविटी। एक तो आपका ये जो नेशनल हाईवे है, इस नेशनल हाईवे से कनेक्टिविटी है। दूसरा रैपिड जो रेल है, रैपिड रेल इसी रोड पे प्रपोज है, सो वो आपकी कनेक्टिविटी होगी। यहाँ पे सोनीपत का रेलवे स्टेशन है, वो आपके पास में यहाँ पे आएगा। प्लस साथ में ही आप आगे जाओगे तो लगभग पाँच से छः किलोमीटर के बाद यूईआर की कनेक्टिविटी आती है, जो यूईआर से आप 20 मिनट के दूरी पे आप एयरपोर्ट पहुंच सकते हो। हो सकता है कि रोहिणी से आपको उतना काफ़ी टाइम लग जाए, या अगर आप जमुना पार रहते हो तो आपको एयरपोर्ट आने में टाइम लग जाए, लेकिन यहाँ से आप मात्र 20 मिनट के समय में आप एयरपोर्ट पहुंच जाओगे। तो अंदर चल के मैं आपको बताता हूं कि क्या प्रोजेक्ट बन रहा है, कैसे ये प्रोजेक्ट बन रहा है, कौन से साइज़ के प्लॉटिंग है और सोनीपत में किसी को भी इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहिए।
सो बेसिकली, uh, ये जो प्रोजेक्ट है ये दीनदयाल जन आवास योजना के अंतर्गत आता है। दीनदयाल जन आवास योजना क्या होता है कि पहले आपने देखा होगा कि जब प्लॉट्स हुडा के तरफ से आते थे या डीडीए के तरफ से आते थे तो सिर्फ और सिर्फ प्लॉट्स मिलते थे और प्लॉट के आसपास इंफ्रा डेवलपमेंट नहीं होती थी। और क्योंकि वहाँ पे इंफ्रा डेवलपमेंट नहीं होती थी तो वहाँ पे जाके एंड यूज़र वहाँ पे बस नहीं पाता था, वो अपने लिए घर बना नहीं पाता था, because वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती थी, वाटर नहीं होता था, सीवेज नहीं होता था। तो आप जैसा कि देख सकते हो कि ये दीनदयाल जन आवास योजना के अंतर्गत है और डेवलपमेंट यहाँ पे चल रहा है। ये जो रोड है ये 9 मीटर की रोड है और रोड का यहाँ पे कंस्ट्रक्शन जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। इस तरफ से इस तरफ से सीवेज का जो काम है हमारा, ये सीवेज का काम हम यहाँ से कंप्लीट कर चुके हैं और जितनी भी वायरिंग होगी वो सारी की सारी जो वायरिंग होगी वो अंडरग्राउंड वायरिंग होगी। दीनदयाल जन आवास योजना हरियाणा गवर्नमेंट का एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट है जिसके अंतर्गत जो प्लॉट के साइज होते हैं 120 गज से लेके 179 के साइज होते हैं। उसका रीज़न है कि अगर 180 गज के छोटे प्लॉट्स होंगे तो 180 गज के छोटे प्लॉट पे आप फ्लोर वाइज रजिस्ट्री नहीं कर सकते हैं। और इन शहरों में, गुड़गांव में, फरीदाबाद में, सोनीपत में प्लॉट्स के रेट इतने बढ़ गए हैं कि वहाँ पे फ्लोर को अफोर्ड कर पाना मुश्किल होता है। तो इसीलिए यहाँ पे दीनदयाल जन आवास योजना के अंतर्गत ये प्लॉटिंग आई है। ये लास्ट लाइसेंसिंग पैच है जहां पे कि ये प्रोजेक्ट यहाँ पे बन के आ रहा है। ये अगर आप देखोगे सामने की तरफ ये आपका ए ब्लॉक का प्लॉट होगा। यहाँ पे छह ब्लॉक्स हैं, A B C D E F. So, uh, यहाँ पे जो आपका आएगा ए ब्लॉक आएगा, बी ब्लॉक, सी डी और एफ आएगा। ये जो अप्रोच रोड है वो तीन टाइप से इसकी अप्रोच रोड होगी। एक ये अप्रोच रोड है 9 मीटर का जो आप ये देख रहे हो सीधे सीधे हाईवे को कनेक्ट कर रहा है। एक दूसरा यहाँ पे 24 मीटर से अप्रोच रोड होगा और थर्ड जो अप्रोच है वहाँ पे जो अप्रोच रोड होगा वो 45 मीटर का अप्रोच रोड यहाँ पे होगा। साथ में ही एक और टाउनशिप आ रहा है फरीदाबाद का, एक बहुत ही रेनाउंड डेवलपर है मनसा डेवलपर। मनसा डेवलपर जो है इसको 75,000 के रेट में इस प्लॉट को लॉन्च कर रहे हैं। यहाँ की जो प्राइसिंग है वो बहुत ही किफ़ायती प्राइसिंग है। जो ए और बी ब्लॉक का जो प्राइस है वो 71,000 का है और आपका जो सी डी ई एफ का प्राइस है वो 61,000 रुपीज़ का प्राइस है। आ, इस प्राइस में अगर आप देखोगे जो सबसे खास बात है कि गोदरेज ने यहाँ पे जो प्रोजेक्ट लॉन्च किया था यहाँ से हाईवे से 6 किलोमीटर के अंदर है, वो पचहत्तर हज़ार रुपये के रेट में है। एल्डिगो का जो प्राइसिंग है वो पचासी हज़ार के रेट में है। स्टिल यहाँ पे आपको 61,000 के रेट पे आपको ये रेट पे यहाँ पे मिलता है और उसमें भी अगर आप अतुल्यम के थ्रू लेते हो तो आपको बहुत हैवी डिस्काउंट आपको मिलता है। For that you need to call us, आपको हमारे को कॉल करना पड़ेगा बेस्ट डील्स के लिए और बेस्ट रेट्स के लिए।
The best part about this project is कि आपको इसमें पूरा का पूरा पैसा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, अभी आपको मात्र 30% का अमाउंट देना है। Let us suppose एक ये प्लॉट है, 1 करोड़ रुपए का ये प्लॉट है, तो 1 करोड़ के प्लॉट में आपको मात्र 30 लाख रुपए देना है। जो बचा हुआ 70% का पेमेंट है वो 70% आपको 14 महीने की आसान किश्तों में आपको देना है। एंड इस वीडियो को आप 14 महीने के बाद देख लीजिएगा, 14 महीने के बाद इस प्रोजेक्ट की डिलीवरी है। जब 14 महीने के बाद आपकी आखिरी किस्त जा रही होगी तो आपका अमाउंट जो है वो डबल अमाउंट होगा, जितना आपने इन्वेस्टमेंट किया होगा उसका डबल हो चुका होगा। तो this is the best opportunity जहां पे आप अपने पैसे को मात्र 14 महीनों में डबल कर सकते हैं। There is no other financial instrument, चाहे वो म्यूचुअल फंड हो, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, apart from few like crypto currencies वगैरह को आप छोड़ दो तो उसके अलावा आपके पास कोई भी ऐसा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट नहीं है जो 14 महीनों में आपके पैसे को डबल कर सके। यहाँ पे जो हम बेसिक एमिनिटीज़ की बात करते हैं, although it is a plotting but in spite of that इसमें आपको क्लब हाउस मिलेगा, किड्स प्ले एरिया मिलेगा, मल्टीपल आपको पार्क्स मिलेंगे, ये चिल्ड्रंस पार्क इस टाइप को आपको मिलेगा। यहाँ पे हमारा कमर्शियल बन रहा होगा, ये चिल्ड्रंस पार्क हम आपको यहाँ पे डेवलप करके दे रहे हैं। सो, इस तरीके के डेवलपमेंट आपको यहाँ पे मिलेगा। So this is the best opportunity investment. अगर आप फिलहाल दिल्ली एनसीआर वगैरह में जाते हो तो आप देखते हो कि वहाँ पे जो प्राइजेस हैं वो बहुत ज़्यादा हाई हो चुके हैं। uh, अगर हम ईयर वाइज कंपैरिजन करेंगे तो जो 2000 से लेके 2010 का समय था वो नोएडा का समय था। नोएडा ने बहुत ग्रोथ देखी। 2010 से लेके 2020 तक गुड़गांव द्वारका एक्सप्रेसवे का टाइम था। एंड जो 2020 से लेके 2030 का टाइम है, ये टाइम सोनीपत का होगा कि सोनीपत में इनॉर्मस अपॉर्चुनिटी आ रही है और आपको सोनीपत में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। सोनीपत एक आइसोलेटेड जगह क्यों था और वहाँ पे रेट्स क्यों नहीं बढ़े? Because Sonipat में एम्प्लॉयमेंट नहीं थी, यहाँ पे रोजगार के बहुत सारे संसाधन नहीं थे। नोएडा में बहुत सारे IT company था, गुड़गांव में बहुत सारे IT company थे, तो उसको लेके वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट आई। तो जहाँ पे एम्प्लॉयमेंट आएगी वहाँ पे लोग आएंगे, उनको रेसिडेंशियल की भी ज़रूरत पड़ेगी, कमर्शियल की भी ज़रूरत पड़ेगी। सो now Sonipat में जो इस सा, इस दस दशकों, इस दस सालों में जो चीज़ें होने जा रही है, आपको पता होगा कि मारुति का सबसे बड़ा एम्बिशियस प्लांट जो है खरखौदा में लगा है और वहाँ पे ऑपरेशन स्टार्ट हो गया है। 2024 में पहली प्रोडक्शन की लॉट वहाँ से निकलेगी। सो लगभग 3 लाख की एम्प्लॉयमेंट वहाँ पे आई है। Maruti will only be manufacturing its engine. इसके अलावा चाहे वो ग्लासेस हो, सीट कवर हो, सीट हो, बम्पर हो, ये अलग अलग वेंडर्स होते हैं। तो ये सारे मारुति प्लस उसके वेंडर्स मिलके यहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे वो लगभग से लगभग साढ़े पाँच लाख के आसपास एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे जनरेट होने वाला है। यहीं पे स्पोर्ट्स सिटी है आपका, बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पे आ रहे हैं, बड़े बड़े कॉलेजेस यहाँ पे आ रहे हैं। तो उस लेके सोनीपत जो होने वाला है, ये जो 2020 से लेके 2030 तक सबसे ज़्यादा जो आपको अप्रिशिएशन मिलेगा या प्रॉफिट आपको मिलेगा वो सोनीपत में ही मिलेगा।
एंड प्रॉपर्टी का एक नेचर भी है कि प्रॉपर्टी इक्विलिब्रियम अटेन करती है कि let us suppose कहीं पे एक करोड़ की चीज़ होती है और बगल में तीस लाख का चीज़ होता है तो दोनों एक इक्विलिब्रियम के स्टेज पे आ जाते हैं। तो अगर आप नोएडा गुड़गांव से कंपेयर करोगे तो उस हिसाब से सोनीपत में वो अप्रिसिएशन आई नहीं थी। नाउ इज़ द टाइम कि वो मौका आने वाला है। ट्रेन स्टेशन पे लगी हुई है, आपको क्या करना है, सिर्फ सोनीपत वाले ट्रेन में आपको बैठ जाना है, इन्वेस्टमेंट करना है। इन्वेस्टमेंट भी मात्र 21 लाख रुपए से स्टार्ट हो रहा है। किसी भी गवर्नमेंट अप्रूव्ड प्रोजेक्ट में दिल्ली में, नोएडा में, गुड़गांव में आपको इससे कम कीमत में आपको प्लॉट नहीं मिलेगा गवर्नमेंट अप्रूवल द्वारा। सो अगर आप भी अपने लिए प्लॉट देख रहे हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हो या हमें आप व्हाट्सअप कर सकते हो। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।